हेलो फ्रेंड्स स्वागत आप सभी का यहां पर एक बर फिर से सो यहां पर टॉपिक आप देखी देखी रहे हों कि अभी स्क्रीन के उपर क्या है जो डी ये पेडल है टो दे सीनियर्स एंड डेटायड पैंचिनर्स वैडिस बेस्ट ऑन सीपी फिगर्स आपको पता है वह र वह यहां पर पेंडिंग है तो उसको हम अज्यूम करेंगे एंड जो भी टैंटेटबली हमारा डी ये बनेगा फ्रॉम्द अगर्स्ट अगर्स्ट से फॉर नेक्स सिक्स मॉंथ उसको यहां पर यहां पर ऑबर विव सा मैं आप लोग लोग के लिए यहां पर शियर कर दू प्राइड टू फर्स्ट नमेंबर नाइंटी टू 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 जिरो सिक्स वन ओवर तो अगर आपकी बेसिक पर वन तू फाइप जिरो प्रसंट रहने वाला है अगर आपकी बेसिक पर वण तू फाइब बान से तू थू थाउज न के वीच में है तो वन वन थि-थि-3.500 क में है तो 680.13% रहने वाला है तो दोस्तों बेसिक पे अबब 2130 तो 350.37% में की रेंज में आ जाएगा तो अगर आपके बेसिक पे रूपीज 24 तक है तो 673.40 है अगर बेसिक पे 2401 से लेके 3850 है तो 557.96% if the basic pay lies in the range रूपीज 3851 to 4100 तो 337.08% if the basic pay is above रूपीज 4100 तो 173.16% so retired on or after 1st April 98 up to 31st October 2002 crunch slaps 1790 over 1683 points अगर अब 2 basic पे आपकी 3550 है तो 429.60% and basic pay रूपीज 3551 to 5650 तो रहेगा DR 358% अगर बेसिक पे 5561 से लेके 6010 है तो 214.80% and basic pay above रूपीज 6010 तो 107.40% so retired on or after 1st November 2002 so आपका जो basic pension amount का कितना रहेगा 295.02% retired on or after 1st November 2007 तो रहेगा आपका 225.30% for the basic pension amount अगर आप retired on or after 1st November 2012 तो crunch slaps है 1101 तो रहेगा आपका 110.10% for retired on or after 1st November 2017 तो रहेगा आपका दोस्तो 43.61% so यह एक tentatively data है जो हमने collect करने की कोशिश करी है so please make sure to subscribe to channel and share the update with other respected senior friends